डिक्टेशन करती सोवसब्द प्रतीमिनट इस्टार्ट लेकिन दूसरी तरफ 20 करोड लोग ऐसे हैं जो की गरीबी की सीमा रेखा के नीचे रहते हैं जिनको कोई रोजगार के अवसर उपलब्द नहीं है और मजदूरी करके अपनी रोज की रोटी कमा पाते हैं यदि हम इन दोनों इस्थितियों की तुलना करें तो क्या संपत्ती के अधिकार को सुरक्षित रखते हुए हम इन गरीब लोगों को आसहाय छोड़ दें जो की इस देश के असली नागरिक हैं अगर हम उनको नहीं छोड़ना चाते हैं तो हमको निश्चित करना पड़ेगा कि जब तक हर परिवार में एक व्यक्ति को रोजगार नहीं मिल जाता तब तक इस बात का प्रतिबंद लगाया जाना चाहिए कि एक व्यक्ति एक ही व्यवसाय करेगा सबी लोगों की नियुनतम आवशक्ताईं पहले पूरी की जाएं तबी एक व्यक्ति को एक से अधिक रोजगार करने की छूट दी जा सकती है उनको रोटी मिल जाए कपड़ा मिल जाए रहने के लिए मकान और सिक्षा की सुधा मिल जाए यदि हम उनकी नियुनतम आवशक्ताओं को पूरा करा दे तो हम इस देश को सही रास्ते पर ले जा सकेंगे तभी इस देश में समाजवादी समाज की रचना हो सकेगी तभी हमारे संविधान की मंसा पूरी हो सकेगी आज की जो अर्थ व्यवस्था है उसमें पूजीवाद का प्रभाव है जिस आदमी के पास पैसा है जिसके पास साधन है उसको छूट है कि वह चाहे जितना पैसा कमाए वह चाहे जितना पैसा खर्च करे लेकिन जिनके पास स्रम है उन्हें अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए सुविधाएं नहीं मिलती है इसका कारण हमारी कुछ सामाजिक विसमतायें भी हैं आप चाहें शिक्षा का छित्र ले या रोजगार का छित्र ले हर कहीं एक संपन वर्ग बन गया है जिनके बच्चे अच्छी सिक्षा पाते हैं अच्छा रोजगार पाते हैं अच्छे अच्छे पदो पर वे कबजा कर लेते हैं लाखो रुपए दान दे कर डॉक्टरी या इंजीनियरी पढ़ते हैं इसलिए संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों फे हटान पड़ेगा लेकिन मेरे कहने का यह मतलब भी नहीं है कि हम संपत्ति के अधिकार को पूरी तरह से खत्म कर देना चाहते हैं और साम्यवाद लाना चाहते हैं जहां सारी संपत्ति केवल राष्ट्र की होती है मेरा कहना है कि सभी तरह की संपत्ति रहे लेकिन हमें व्यक्तिकत संपत्ति पर एक सीमा लगानी चाहिए जिस प्रकार से आपने गामों के किसानों पर लगाई है एक निश्चित राफी से अधिक कोई आदमी संचय नहीं कर सकेगा दूसरे को संपत्ति मिलेगी महोदय हमारे वित्मंत्री ने इस सदन में दूसरे सदन में माना है कि आज जो हमारे आर्थिक स्रोट हैं जो हमारी आमदनी है उसका 60% केवल देश के 20% लोगों पर खर्च होता है लेकिन मेरे कहने का यह मतलब भी नहीं है कि हम संपत्ति के अधिकार को पूरी तरह से खत्म कर देना चाहते हैं और साम्यवाद लाना चाहते हैं जहां सारी संपत्ति केवल राष्ट की होती है मेरा कहना है कि सभी तरह की संपत्ति रहें लेकिन हमें व्यत्तिकत संपत्ति पर एक सीमा लगानी चाहिए जिस प्रकार से आपने गामों के किसानों पर लगाई है इस्टाब